हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कर लार मेरे टो कर लार कर लार आडूरी अप्षित! अडियर! अडियर, अप्लेपैं! इसरूपी! अडियर, अडियर! बीजह, आपको एपटिए! आटिये, आटिये! जैडी, आल्टीये! आटिये, आपको! आटिये, आल्ये! घर रोपिक आपका भुवल सुल्द एह ळो छोफ चूए्या ची उज्या आपका पूष्या परिगा, मेरा क verl REALLY हो आपका झाल जाप का ओ Manuel P ainsi कर दिधु कर दो मैं र कर दित है। सर देयर, क्या वो देयर हुए? यहलों बोलने कि मैंने वो, मैंने वोष्कों? शूर्ण बोलने, सर देयर, मैंने देयर... शूर्ण? मैंने... मजु पता है ने, सर मैंने... यहाँ नहीं हमिजित तुम अंदर नहीं जा सकते हैं तुम नहीं दया की जान ले लिए तुम एक रफतार कर रहा हूँ जिसका खुण हुआ है उसका नाम ठीके है एक प्राइविक डिटेक्टिव उसके मेट ने लाज दे के सुवए तुम एक रफतार कर रहा हूँ देया, चेहरे के दो चित्रडे उड़ गए हैं, लगता है पॉइंट ब्लांक रेंग से, एक से ज्यादा गुलिया मारी है इसे सार, इस कमरे का सामान अपनी चागे पैसे, बिखरावा नहीं है, ऐसा लगता नहीं है कि यहां प्याता पाई हुए सार, सार, यह कवोरों सेव तो खुलावा, वह जोर सब समान अपनी जगे पैपी है, यहां लग रहा है कि इसको किसी नाती में लगाए सार, पैसे और सेवर ऐसे के ऐसे ही? यहां लगता है, खुनी को जो चाहिए था, शायद वो वही लेकर गए सार, गोली तीन गोलिया चलिये रहा शार, आपरेड़ी शार, यह खिड़के के काच्छ निकाले वोगे, मतलब कुनी, यहीसे अंदर भुषार यहां काम कर लो अपरेड़ी, फिंगरप्रेड़ चुटा सार, आदे यहां आदे के का मोबाइल फोन से, बन्ने से पहले टीके ने तीन बार किसी संजय को काल किया संजय किसे संजय को जान किया? नहीं साब रात एक बज़े से धाय बज़े के बीच में, पीम बार संजय के डीटीज में खालो, साब हाँ और रात है, यह अभी चित का रहे जा तुम्हें उसे पुंदर के का था न, यहां आने के लिए, क्रेंच इन पर हाँ से बताया था, शहाद कहीं टाफिक में भज़ गया होगा टाफिक में पोन करो उसे कहो, इसी वक्त आजाए यहां पर स्वार हाँ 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 ते है क्या बोल रहा है अभजीत, कहा है वो सर वो तभी थोड़ी खराब है उसकी वो डॉक्टर के पढ़ जाएगा और शयाद वहां से सिरे ब्यूर पहुंचेगा कोई प्रॉब्लम है है सर कोई प्रॉब्लम में समझ भी में आता है यह अभजीत दिल्ली से आने के बाद कुछ अजीब सा बरपाव कर रहा है कुछ वहां अजीब सा प्रॉब्लम कि तुमको मेरी मदद की ज़रूरा थे हैं तुमको है अरे वाई तुम तो कुद एक CRD ओफिसर हो लेकिन ये काम ये काम मैं खुद नहीं कर सकते हैं अलो ठीक है कर देंगा मदद कर देंगा मदद को भी क्या याद रखेगा चाई वाई पोपी नहीं आए वोड मैं मैं ठीक हुभाई आमेन तेख जेतन ये काम जो एण इसके बारे में किसी को खबर नहीं होने चाहिए खास्तोर पे मेरी टीम को कैसी बात कर रहा यार इतने दूस्ती है किसी का पीछा करना है नज़र रखनी है उस पर और इस काम के मैं तुझे पैसे भी तोंगा प्या बात कर रहा है यार तोस्ती में पैसा जल्टीक है तेरा विच्छा है तो दे देना पैसा उसे पीछा करना है अब जीद लगता है तुने गलती से गलत फोटो दे दिया है कोई गलत फोटो नहीं है तुझे इसी का पीछा करना है यह कहां जाता है किस से मिलता है क्या करता है सब कुछ रात दस बजे से सुबेद छे बजे तक और प्लीज कोई सवान मत पूच जितना का है उतना कर बस ओके ओके यह तो अभी जी तो पागल हो गया है यह बहुत बड़ा कोई केम चल रहा है क्या देकी का खून हो गया मरने से पहले डीकी ने आखरी बार फोन पे आप से बात किती आधी रात को क्या बात क्या हुए थी आपकी वो मेरे कहने पर किसी पर जासूसी कर रहा था कुछ सबूत मिला उसे इसलिए उसने फोन किया था मुझे जासूसी क्यों? मेरी बॉस मंदीराजी के लिए मंदीराण? कुमार जुएलस की मालकेम, मशूर पीज त्री सिलिप्रिटी उस दिल्ली वाले केस के बारे में तो आप सभी सुनाईगों हो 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 मंदीरा तुमार मंदीराजी उन पर तो उनके पती सास०ाद और केयर टेकर्स को वारने का इल्जाम था है न? जी मगर सबूत नहां मिलने पर कूट ने मंदीरा जी को बरी कर दिया और उसके कुछी दिनों बाद, मंदीरा जी के परसनल असिस्टेंट, इशाना, उसने भी आत्मत्या कर ली. इशाना! तु खज भी लीटो कई ना? जल्दी जाओ, Sanjay sir, तुम्हारा वेट करें कब से? Oh God! Sanjay sir, एटी जल्दी क्यों आगए? आपी गए और बहुत कुस्से ने. Oh God! तु मेरा बैक्षाना, मैं आखी. Mayakam sir. Come in. Sorry sir, sorry, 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 sorry. Sorry, I'm so sorry. What is this, Shishana? यह कोई टाइम में आउफिस आ लेका? So, traffic बहुत जाद हो. Oh, traffic, traffic. यह क्या रोज-्रोज का एक्षिवज है तुमारा? इस आउफिस में वाक्षी लोग भी इसी traffic में आते हैं ना? Come on, Kumar. No, no, 30 December के पहले कुछ नहीं हो सकता है. अड़, तुम जानते हो या, 30 December को मंदिरा मैम का इवेंट है मुंबई में, उसके पहले जो कुछ भी होगा उसके बाद होगा. Oh? Oh. Okay. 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 How are you? Is호ana, वहाँ भार क्या देख रही हो? Ishoana, वहाँ भार क्या देख रहे हो? मेरे इखेबिन के खिर्की से खूद कर आत्मा क्यों की थी, आत्मा क्यों की थी, हो किसी को पता नहीं विसे, मंदिरा जी ने डीके को किस पर जासुजी करने के लिए काम पे लगाया था कि जान को खत्रा है डीके वही पता लगाने की कोशिच करा था जान को खत्रा किस है दरसल कोट से बड़ी होने के बाद कोई मैम को धंकिया दे रहा था ये धंकिया फोन पर ही यहां पोन पे भी अन्जान नंबरों से और टाइप किये गए चिठियों से भी मैम दुबारा पुलिस के चक्रों में परनानी जाती थी असलिए डीके को हायर किया था हुआ तो कुछ पता चला डीके को? उसके हाथ कुछ सभुत तो लगा था कि उसने एक पेन ड्राइव में सेफ करके रखा था वो पेन द्राइब ओ मुझे देना चाहता था इसलिए दिली से मूंभी आया था मैं ज़िखे के घर में उसको लॉकर खुला वहा था तो कहीं उस लॉकर से यह चो टोरी तो हमाता तो स अब अब कुछ समझते हैं, अब सब कुछ उनकी मर्जी से होगा. यह लो को ना? C.I.D. वैसे हम D.E.B. हम संजय से मिलने आये थे. आप दोनों कौन हैं? सर यह काहिरा है, Mr. Kumarmira मतलब मंदिरा माम की ब्यटी है. और यह माम के बहनोई है, Mr. Sapir. हम मंदिरा जी और उनके पूरे परिवार से कब मिल सकते हैं, क्योंकि उनकी जान की हिफाज़त अब हमारे जमिदारी है. इन फेक्ट, मंदिरा माम, काहिरा के चचेरे भाई शिखर और उनकी पत्नी हमारा, सब आज रात को यहारें. 30 December को कुमार जुएलर्स का एन्यूल चैरेटी एवेंट है. उसमें शामिल होने के लिए. तो ठीक है, कल सुभी-सुभी मिलते हैं. तुम्हें? यह सब्के, उड़ चैरेटी हम्मारे परसन்मावलें में दखल्केविए रही है. पुर्णी, सर्. हलो, सर्. अब तब्यात केसी आपकी? मुडरर अइवेटिकेशन है, सर्. प्राइडवेटिकेशन डीके की. घरी में मौत्त हुए, सर्. यह पूरी केस्स फाइल है. मौता. सर्, यह तस्वीर हैं, उसके घर की हैं. घर की तस्वीर है, उसी के घर की तस्वीर है. और यहीं पर इसका मुडर होगा भाए. है न? बच्वाप्र यहीं पर मुडर होगा है. Pankaj, यह क्या पूच्री है हमसे? अब अब यही तो यही राता है? वोई तो, सर, लग रहे हैं, अभी विए उनकी तब्रियों ठीक नहीं है, कुछ गड़ पड़ लग रहे है, सर. अभी जेत? गुन्मार्ण, सर. क्या? चत्क्या वैयतु वाना, कहां गायब हो गेते हैं? अभी जेत, तुम्हारी तब्यत खराब थी, तो, दॉक्टर के पर जाना था, यहां क्यों? हाँ, वो, हाँ, सर, वो, कुछ तिनों से थोड़ी, थोड़ी गड़बड चल रही है, सर. पर अब ठीक है, आम बेटर नो, यहाँ, गड़बड चल लेही थी. सर, डीके संजे को जो पेंट्राइब देने वाला था, तो उसका जो डेटा है, वो हम हासिल करने का एक तरीका है, सर. पेंट्राइब तो मिला नहीं नदे? तो फिर डेटा का फिलाओगे? सर, है ना, एक तरीका है, वो हम... सर, जो, पूल करने के? अबूल करने के? हाँ? नहीं, सर? सर, अभी जीत सर के तभियत, अवी भी ठीक नहीं लग रही है को, सरोने केस के बारे में समझा रहे थे, लिक़्िन वो अअगी तरफ सुनी नहीं रहे थे, सर अपने में कहीं कुम थे सर्टी सर, मंतिरा केस के बारे में सारी डीटेल्स निकालनी है न्यूस्पेपर्स पर टीवी पर जो भी आया है, सब कर में गुषने का के की रास्ता है में गेट और चावी डीके और उसके घर के मेट के पास रहती है बातरूम की खिड़की मतलब कातिल कातिल ने बातरूम की किड़की का काच निकाला और अंदर गुसा और उसके बाद अभीजीत क्राइम सीन पर था भी नहीं और यहाँ पर तो बातरूम का कोई फोटो भी नहीं है तो फिर इससे यह सब कैसे पता अभीजीत मुझसे कुछ चुपा रहा है मगर क्या डीकी के कंप्यूटर से जो डेटा डिलीट हुआ है वो उसके ओनलाइन अकाउंट से निकाला जा सकते है बस एक पार यह पासवर्ड मैच हो जाए कुछ दिनों से तोड़ी तोड़ी गवड़ चल रही है साथ पर अब ठीक है आम बेटर माई सार उन्हें केस के मारे में संधा रहे थे डिकेंगो वो अवारी तरफ सुनी नहीं रहे थे सार अपने में नहीं कहीं गुंत है यस सार सार पासवर्ड मैच हो गया सर इसमें तो वीडियोज हैं चेक करते हैं सर ये तो ये तो टीके के कमपाउंड के अंदर के फूटज है इसका मतलब वहाँ पे CCTV कामरा है नहीं नहीं, था हमारे पाउशनी से पहले किसे निकालने है पर निकाला किसने होगा पूसा बेढ़े देंगे इकर सोसंगा झाल्ट रूस्ट इसका बेढ़े कर दो कर लिया नहीं तो अपने अच्छी तरह से ग्रॉश चेक तो कर लिया ना वतलब गन तो हमारे पास है नहीं तो कहीं कोई गल्ती नहीं तो कहीं कोई गल्ती नहीं नहीं कोई गल्ती नहीं मैंने एक बार नहीं दस बार क्रॉस चेक किया है मांता हो कि गन हमारे पास नहीं है लेकिन गन के रिकॉर्स तो हमारे पास है वो गोलियां जिससे डीके की मौत हुई है वो गोलियां उसकी ही गन स निशान, सब ये बात साबित करते हैं कि वो अभिजीत की गण है. सर, सब गोली अभिजीत की गण से चली है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि उसी ने गोली चला इए? अग्जयक्री Satra'm इसलिए मैंने ये बात ACP साफ को य नहीं बताईगी सिर्फ आप दोनों को बताईगी ताक्य मैं इस मामले के तटे तक चा सको क्या ? तुम्ने ये बात ACP को नहीं बताईगी ? क्या बताऊं सार ? क्या बताऊं ACP को यम्हें बताँ तुम्हें अभीजीत प्रशक हुआ क्या था वो इसलिए सर क्योंकि जब हमने ज़रा पिछले जाना अभीजीत टीके के गर में तो दया फिर भी तुम अभीजीत को पचाने की कोशिश कर रहे हैं देखो दया, अभीजीत और तुमारी दोस्ती को मैं बहुत अच्छी तरह से मानता हूं उसका अधर भी करता हूं लेकिन ट्यूटी अपना फर्स किसी भी रिष्टे किसी भी दोस्ती से स्यादा बढ़ा होता और ये बात मुझे तुम्हें बताने की ज़रत नहीं है अभीजीत की गण से नहीं पास नहीं होनी चाहिए क्या तुम लोगों को अब जीट नहीं बताया? उसने बताया कि उसकी गंग गुम हो चुकी है, कोई गुम्सुद्गी की रिपोर्ट लिखाई उसने? वो सवेरे से तुम लोगों के साथ है, क्या उसने बताया को ऐसे अजीब से कपड़े पैम करके डीके के गर में को गुसा और वो भी पाथरूम का शी शापूर, बताया, बताया? सर, आपके सारे सवालों का जवाब मैं अभी चीज से पूछ लूगा, पर सर, तब तक के लिए, प्ली सर, तब तक के लिए एसी विसाब को कुछ मत पदाना, मैं तुम लोगों के हालत को समझ रखो, मुझे खुद भी अच्छा नहीं लग रहा है, प्ली सर, प्लीस, ठीक, कल सुबह तक, तैया मैं कल सुबह तक का टाइम तुमको देता हूँ, या तो सचका बता लगा लो, या फिर ये सारी की सारी बात, खुद एसी पी को बता लो, अगर तुम ने एसी पी को ये बात नहीं बताई, और फिर मैं खुद प्रद्यमन को ये सारी की सारी बातें बता गचर ब topicsि पाँ कि व कि अ गग ब मग önव ब होग अ, हमinceद की खら 추ð औो खल कोप ब भी बंडर्स मू कि अ स होड्य कि अ ग भी उड़ कि घं़ कि अग ड़क एख ए क कर आ घं़ साथा घंटे से उपर हो गया, दस का साड़े दस बज गया, अपिता काया है नहीं, पुरी राजियां लगता ही इंतिजार करवाएगा तुझे इसी का पीछा करना है, यह कहाँ जाता है, किसे मिलता है, क्या करता है, सब कुछ, रात दस बजे से सुवेद छे बजे देख, यह अपिजीत है, इसको का हुलिया, यह गुलिया क्या मना रखाया इसको? झाल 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 सर, दिल्ली से सब लोग आ गय हैं, मंदिरा मैम, अमारा मंदिरा के देवर की पहु, कायरा मंदिरा की साौतेली बेटी, सबीर मंदिरा का बेनोई, शिक्खर मंदिरा के देवर का बेटा, आए मैम, यह है CID की टीम, अच्वा हुआ अच्वा हुआ आपको तो मालूम होगा के हमारा मशूर एनुवल इविन थर्टीए डिसेंबर को हुने वाला है I hope के आपने मेरी सेक्यूरिटी के सारे बंदुबस करा दिया है मुझे खलत मत समझेगा लेकिन मैं कोई चांस नहीं लेना चाहती अच्छी यह इवेंट मेरी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेकिन अपनी जान से ज्यादा नहीं क्या आपको पूरा यकीन है कि आपने भी इफाज़त कर राएंगे और ढीके केस में क्या प्रोग्रेस हुई है उसकी तहकी कर पहां तक पहुचे है उसकी जैने की आपको कोई जरुवत नहीं है मंधिराटी तरही बद आपस दोरक्षाखरी है वो हमारी जम्मेदारी है, वो इंट्रेस्टिंग, भाभीची आपको ड़ लग रहा है, मंदिराची को, जिसका कानून गी आज तक कुछ नहीं बिगाड़ पाया, हम, तो मानना पड़े हो अस इंसान को, जिसने आपको डरातिया, जिसने आपको डरातिया, जिसने पता क्या कर सकती है, जिसने आपको भी लगता है, कि मैने अपने पती और बाकी लोगों को मारा है, जिए मंदिराची आपको जो भी आरोप है, उससे हमें कुछ लेना देना नहीं है, कोट ने आपको बरी कर दिया, और हम कोट के फैसले का सम्मान करते है, आप सिर्व इतना बता आपको किस विशक है, कोने वुजब को मारना चाहता है, शक, जिया, शक, ने, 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 मुझे शक किसी पर भी नहीं है, बलकि मुझे पूरा यकीन है, कि मेरे मरने के बाद, यह सब बहुत खुश होंगी, और मुझे मारने की साज़िश में भी, इन में से किसी एक का हात है अब आप ही बताइए, इतने प्यारे अच्छे रिष्टित अरोके होते वे, मुझे दुश्मन की क्या जरूरत है, मॉम प्लीज, अब फिर से अपना ये एमोशनल रामा शुरू मत कीज़े, यहां ऐसा कोई क्रिमिनल नहीं है, जो आपको मानना चाहेगा, टाइक, खुद क अब आपको बेगोना और बाकी सब को विलन समझना, ये तो भावी की पुरानी आदत है, यह तो भावी की पुरानी आदत है, मुझे तो इस कहानी पर यकीन ही नहीं, कौन मारना चाहता है तुमको, और किसे न धंकिया दी है, कहा है वो धंकी भरे ख़र, हम अदिरागी, का बस हो गया, आप लोग एक दूसरे पर क्युचरू चालना, बंद कर दीजिए, और एक बात अच्छी तरह से याद रखिये, हमें सब पर शक है, और जब मैं सब पर कहता हूँ, उसका मतलब है, आप सब पर शक है, आप सब पर शक है, आप सब पर, और एक बात, हमारी पर्म सक कियõ उसनय मैं सुरण के यह है, इसमारी तरह सर म एक का tackle क्या है, ऊपक किया है, आप सब तरह से इ täll जाता है इत अ को तरह संस्वी जवे पाwnुता है, इसमारी स्या़मों है, जividad करस्टा है आई इस आटिए면 फियृ बारत एक है यह कपड़े पैंट के गुम बना था इसे कपड़े तो रोज सुभह मेरे वाशिक मशीन में दूल रहे होते हैं पर यह जूते गंदे रहते जैसा मुझे याद नहीं मैं यह कपड़े कपड़े हैं वह साच में मुझे… क्या हो रहा है मेरे साथ? यह कार में को यह? किस्से बात करता हैं? मैं कौन यह कार में? यह मैं नहीं देखा. तुम बात कर रहे तो तुम्हें पताऊगा. पर तो तो मुझे पैचाने नहीं नहीं तो तो किसी बड़ी काड़ी के नीचे जाना अली फोकट मेरे सामने क्यो आरा है तो कैसे बात कर रहा है और यह क्या बन के गुंग रहा है तो यह अपुन का स्टाइल है टोनी का स्टाइल हां तो कॉन मैं कॉन मुझे लें पहिंता है और यह तोनी कॉन है अटेडर टोनी आपुन है और कॉन नीचेट किसी के शिलसले में तु वैसा कर रहा होगा तो मुझे बदा दे है यार चारा मत भाई अधुन हो बेजी W है कुन सा के से तु क्या बोला ना मेरे बेजे में कुछ गुछ नहीं रहा संजा तोनी नाम में मेरा टोनी तोनी से पंगानी लेने का संजा चलावा आने दे रो टोनी को जाने दे यह अभीजीत अपने आपको टोनी क्यों बोल रहा है टोनी कौन कौन टोनी सच में तिरे को कुछ भी कुछ भी याद नहीं है नहीं इस कुछ याद नहीं सच कहरो मैं मतलब तू गार में उन लोगों से बात कर रहा था उसके बाद तू गेस्ट हाउस के अंतर क्या गेस्ट हाउस हाँ फिर थोड़ी देर बाद तू बाहर आया मैं मैं गेस्ट हाउस के अंतर क्या मैंने अंदर क्या क्या तो नहीं देखा कुछ कुछ क्या मैंने मैं कैसे देख सकता हूँ मैं तू बाहर था ना इख्या हुदा, मुझे वाँ चान नावा कौन, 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 कौन साइटेस्टा आवसेजिए? कौन, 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 कौ तुम्हारा फोन ट्रैक तरके और यही सवाल मैं तुम्से पूछ रहा हूँ भी जीत तुम्हारा कैसे है यहारा फोन यहारा फोन पर बतातो हुगा है, यहां पर क्या हुआ हुआ है रवजीद, यहां पर क्या हुआ होआ वह तुम्हें दीख रहा है, तुम बताओ, किसने क्या यह? अब जीट, मैं तुमसे पूछ पूछ रहा हूं। तुमने वारा इनको? सर, सर अब अब आपजी सर पे इल्जाम ने रहा है सर। मुझे इल्जाम लगाने की जोरत नहीं है पूरवी। तुम देखने रही हो? यहां दो दो लाशे पड़ी हैं, खून से लगपड़। और C.I.D. ऑफिसर अबिजीत लाशों के बीच से यह बैज, बैज उठा रहा है तो यह कह लो, कि सुराग चुरा रहा है अबिजीत, मैं फिर पूछ रहा हूं तुमसे मुझे तुम्हारे साथ अपरादियों जेसे बरताओ करने पर मजबूर मात करो तो क्या करो मैंने? क्या बोलो मैंने? अगर मैं बोलू कि मैंने यह नहीं किया तो मानो कि अगर मैं कौँ कि मुझे पता नहीं कि मैंने किया या नहीं आगर मैं अनरगल बोल लाँ लेकिन तुम लोग तो तुम लोग तो मुझे जानते हो ना? अबजीत, यहां मेरे सामने जो शबूत पड़े हैं उनको देखकर हम कुछ कुछ कह नहीं सकते हैं मुझे अफर्दी बाना होगा मुझे अफर्दी बाना होगा अबजीत, इतनी देर से मैं तुम्हें पूछे जा रहा हूँ, पूछे जा रहा हूँ मगर तुम्हेरे पास कोई जवाब तक नहीं है तुम जानते हो तुम पर कैसा इलगान हो कुछ संभ़ रहे हो तुम? सर्वोब द्याने बस तुमसे यह उम्मिद नहीं थी देया इतना सब हो गया तुम्हें मुझे बताया तो तुम्हें क्यों नहीं बताया मुझे देया यह तो सरुन के तुमने मुझे बताया वरना पता नहीं देया, मैंने वही किया जो सही था बताओ अभीजीत क्या तुमने ये खून किया है अभजीत क्या ये खून तुमने किया है मुझे नहीं बता सर पता नहीं कैसे देविट बता नहीं कैसे अब दिख्ये के घर में चोरी चुपे तुम भुत रहते उसका सीजी दीवी फुटिज मैंने देखा उन नाचों के बीच ओबीच खड़े दे तो दैन तुमें खुद या पकड़ के लाया है ठीके और उन बोडी गार्ट पर जो गोलिया चली वो तुमारी इस गं से चली ए इस ली गं से चली ए और तुम कह रहो कि तुम्हें कुछ पता नहीं पता है सर मुझे कुछ नहीं पता सर, सौरी क्या बताओ मैं आपको, क्या बोलू सर जब मैं खुद नहीं जानता सर कि मैं डीके के गर में क्यों पहुचा कैसे यह सारे खोन मेरे इस गं से हो रहे हैं मुझे नहीं पता सर सर मैं तो डीके को जानता हुए नहीं मैं उन बोड़ी गार्ड्स को नहीं जानता मैं मैं तो अपने आपको भी नहीं जानता सर मैं क्या करता हूँ, कहां जाता हूँ, किस से मिलता हूँ, मुझे नहीं पता. इसलिए, इसलिए कुछ दिनों से मेरे साथ कुछ तो हो रहा है, लेकिन मुझे ठीक से पदा नहीं चल रहा है. दिन बर सब कुछ ठीक रहता है, रात को घर जाता हूँ, खाना काके सो जाता हूँ और जैसे ही सुबह उठता हूँ तो, अजीब से कपड़े, अजीब से जूते जो मेरे नहीं है पता नहीं कहा से मेरे घर में आ जाते हैं, कपड़े वशिंग मसीन में धुल रहे होते हैं, जूतों पर मिट्टी लेगी रहती हैं ऐसा लगता है कि जैसे जैसे मैंने उनका इस्तमाल किया है, लेकिन मुझे पता नहीं चलता थकान सी रहती है इसा लगता है कि इसे मैं राब हर जगा हूँ, लेकिन जग के मैंने क्या किया, मुझे नहीं पता. लगता है, हर रोज मेरी जिंदगी के छे-ाइट गंटे गायब हो जाते हैं, जिनके बारे में मुझे कुछ पता ले. आप कहते हैं कि मैं, मैं डीके के घर गया है, वो सकता है, लेकिन मुझे नहीं पता. मैंने डीके और उन बॉड़ी गाड्स को मारा लेकिन मुझे नहीं पता. मैं मंदिरा को मारने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता. मैं क्या करता हूँ? मैंने क्या किया है? मैं क्या करने वाला हूँ? मुझे नहीं बता, सर! मुझे नहीं बता! देखो, बीजित, इस वक्त तुम खुद के लिए और दूसरों के लिए भी खतर ना हो, मैं तुम्हें खुला में ही छोड़ सकता मैं तुम्हें नजर कहिए में रख रहा हूँ और दया तुम पर नजर रखेगा दया जा एक बात अची तरह से याद रखना तुम अपने दोस्त पर नहीं बल्कि एक कातिल पर एक खुनी पर नजर रख रहे हो एक ऐसा आदम जिसका मान से एक संतुलंग बगड़ चुका है अब से इस केस की तहकी काद मैं खुद करूंगा और तुम अबिजीत को रोकोगे कोई विजुन करने से गर उसके लिए तुमें अबिजीत पर गोली भी चलानी पड़े तो वो तुम चलाओगे अबिजीत करूए? अबिजीत करूए? यहाँ अद्कडी लगादो यार, सुना ना, मानसिक संतुलन टेक नहीं है मेरा कब क्या कर बैठों, कुछ पता नहीं रोख लो मुझे इससे पहले मेरे हाँ तो कोई और गुना हो जाए रोख लो मुझे यार आपका ओफिसर, आपका अपना C.I.D. ओफिसर मेरी जान के पीछे पड़ा है उसने उन लोगों को भी माँ डाला जो मेरी हिफाज़त कर रहे थे और आप बड़ी शान से कह रहे है कि डर्णी की कोई बात नहीं है वह आपकी नाक के नीचे लोगों का कतल कर रहा है तो आप अभ ड़ी कह रहे हैं कि बहुत बोल गई है हमारा इल्सकेटर अभीजीद एक इमानदार और बादूर सिपाजी है अपने देश की रक्षा के लिए और आम आदमी की सुरक्षा के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर सकता है लेकिन एक किलर कभी नहीं बन सकता है हां उस पर इल्जाम जरूर है तीन इसका मतलब है नहीं कि वो कोई सीरियल किलर है मैं पूरी यकीन के साथ कहता हूँ खत्रा है आपकी जान को तो वो आपके इन रिष्टेदारों से है एक्स्क्यूज में सबूत सारे आपके ओफिसर के खिलाफ मेले हैं और शक आप हम सब पे कर रहे हैं यहां मैं सब पर शक क कर रहा हूँ आप तो उसे ही बचाएंगे वो तीनो खून इंस्पेक्टर अभीजीत की गन से चली भी गोलियों से हुए और आपको लगता है कि यह काम हम में से कोई कर सकता है अरे हमारे पास आपके ओफिसर की गन कहां से आईगी शिखर जी जल से जल और पता लगा आपके पास कैसे आई देन मंदिरा जी एक रिक्वेस्ट है आपका जो तीस बिसंबर का इवेंट है आप कैंसल मत कीजिए बहुत अच्छा मोका है खूनी को पकड़ने का क्योंकि खूनी उस एवेंट पे जरूर आएगा सब्सक्राइब आपके बारे में कुछ कह रहे थे क्योंके जहन में कोई और शक्सिया उस जाती है याददाश तुन की मतलब उन्हें रात के कुछ घंटे याद नहीं रहते है बिल्कुल एसा ही एग्जैक्री आसा ही किसी और के साथ भी हुआ था इसके साथ है इसके साथ ह जिस दिन उसने आत्मात्या की उसके कुछ दिन पहले से बिल्कुल ऐसा परताफ करने लगी थी वो पस अजीब सी हो गई थी वो खोई-खोई रहती थी जिस दिन आत्मात्या की उसने उसके कुछ दिन पहले से एक अचीब सा रिंग टून लगा रखा था उसने अपने फोन पर और फिर उस दिली अचानक से वो रिंग टोन बजने लगा और और ऐसा लग रहा था कि वो इशाना नहीं कोई और है सर अबीजी सर भी तो दिली से आने के बाद इस तरह से भी एफ करें हाँ इशाना अभीजी दिली यह तीनों का कोई नखोई कोई कोई कनेक्शन जरूर है कुछ न कुछ तोओं गड़बड़ जरूर है कुछ न कुछ तोओं ए कॉफी पीलो, यार, कुछ मिलाया नहीं है मैं यही हूँ और कहीं भागने वाला नहीं अभजी तुमने हम सबसे इवाद चुपाई क्यों चुपानी पड़ी यार क्या करता मज़ मज़ कुछ समझ में नहीं आराथ था क्या यार, कैसी बात कर रहा है ऐसा कुछ नहीं है तो कैसी बात मुझे तो यह लगने लगा है कि मैं तो जानता भी नहीं हूँ असवाद में यहाँ बैटके साथ में से बात कर रहा हूँ वो अब जीत है या फिर कोई टोनी है मैं तो मैं कोई नुकसान नहीं पहुचाने वाला अब जीत हुए अटोनी सपने में भी नुकसान नहीं पहुचाऊंगा दिखाने के जुरत नहीं है बात यह ही नहीं कि तुम मुझे कोई नुकसान पहुचा सकते हो या नहीं बात यह है कि मैं यहां सिर्फ अपनी जूटी कर रहा हूँ और मैं कोई चांस नहीं ले सकता मैं तो तुम्हें शाय जानता भी नहीं हूँ ठीक है जब तुम समझने को तयारी नहीं है तो क्या है हुआ है तो डॉक्तर मेश हमने आपको सारी बात बता दी अब आप बताई आपको क्या लगता है कि देखिए अभी अभी आपने जो कुछ भी मुझे का ये अभी जीत और इशाना के बारे में उससे एक बात तो बिल्कुल साफ है कि दोनों की कंडिशन एक जैसी है कि आर्टिफिशली इंडूस प्लीट पस्नाइटी इसे सरल शब्द में मैं आपको समझाओं तो इसमें पेशन के दिमाग में उसके अपनी व्यक्तित्व के अलावा एक और व्यक्तित्व को प्लांट किया जाता है जो किसी खाश लशान निर देश आदेश के मुताविक चलता है और उसे इस तरह सेट पिया जाता है कि वो व्यक्तित्व और निर दारी पर निर्दारी ट्रिगर मिलने पर उस व्यक्तित्वं हवी हो जाता है और जितनी देर ये हवी रहता है वो पुराने विक्तित्व के बारे में ना तो कुछ जानता है और ना ही उसे पुराने विक्तित्व के बारे में कोई भी चीजें याद रहती है ये इनसान का दिमाग है इस दिमाग के दो मुख्य हिस्से हैं सचेत मस्तेश्क याने कि conscious state of mind जिसमें हम अभी हैं और अचेत मस्तिश्क याने कि semi conscious state of mind जो हम सब सो रहे होते हैं उस पक्त होता है और कभी-कभी जागते हुए भी किसी नशे या किसी दवाई के असर में हमारा अचेत मस्तिश्क एक्टिव होता है सचेत और अचेत दोनों ही अवस्था में ही दिमाग अलग-अलग होते हैं इस अवस्था में दोनों ही दिमाग जो सोचते हैं जो बाते हैं जो यादे हैं उसे सेव कर लेते हैं सचेत मस्तेश में सेव बातें तो हमें बसों तक याद रहती लेकिन अचेत मस्तेश्क में सेव की वी बाते हैं हमें याद नहीं रहती है दोक्टर महेश ये कुछ हेप्लोसिस जैसा सम्मोहन जैसा जिसमें इंसान के दिमाग को कंट्रोल करके उसे कुछ भी करवाया जा सकता एक रोबोर की तरह से पर बात में किसी खास आवाज से उस सम्मोहन को तोड़ दिया जाता है और इंसान को कुछ भी आद नहीं रता है ने ने डोक्टर सालोंके शम्मोहन अलग प्रक्रिया है सम्मोहन में आप आदमी को तभी तक कंट्रोल में रख सकते हैं जब तक वो सम्मोहित अवस्ता में है सम्मोहित अवस्ता से एक बार वाल रिकलने के बाद उसे वापत सम्मोहित करना पड़ता है यह मुद्दा ही बिलकुल अलग है है यहां पर इंसान के देमाग में एक घटना जो बिल्कुल घटी नहीं है एक व्यत्थी जो है नहीं उसे उस इंसान के अंदर ताला जाता है उसके दिमाग में ये बाद फिट की जाती है जहा तो इसका मतलब है यह सब कुछ तो अभीजीत के साथ हो तो एक इसी वितारह से तो तरिगर मिलता है जिसकी वज़े से टोनी जाग जाता है। एक्जैक्लि सर। सब्सक्राद को अभीजीत के सोजाने के बाद उसको जरूर कुछ आवाजे सुनाई देती होगी। जो कि उस टोनी के लिए ट्रिगर हो सती है। तो आवा सुनते ही टोनी जाग जाता है। लेकिन अभीजीत वही सोय रहता है। टोनी जाग जाता है। वो टोनी जो खुनी है, जो दरिंदा है, जो मुझरिम है। और अभीजीत के जानने वालों में से, वो किसी को भी नहीं जानता है। अगर ऐसा है तो अभिजित के अंदर के टोनी को भी किसी भी तरह से कमांड जा गया है मंदिरा को मारने का वो कि तीस डिसेंबर वाली एवेंट में यह टोनी से अंजाम देगा मंदिरा को मारने की कोशिश करेगा दो दिन बात थीस सिम्बर अह दो स्ट्वार को अपची अपची आपची आपची अपची आपधीů आपची हम कहा हूँ अब जीट है अब जीट ओए टोनी कौन है तू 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 अप उनके घर में क्या कर रहे हैं अब जीट टोनी तू यहां से पार नहीं जा सकते हैं तू यहां नजर बंद हो इस खर के अंदर रहना होगा समझें टोनी को अपना काम करने का है मेरे रस्ते में खाली पी लियाएगा बेजा उड़ जाएगा चला वा आने दे गर से बाहर नहीं घर में आधडा आधडा बोला ना डोनी को अपना काम करने का है मेरा बेजा मतिला मेरे और काम के रास्ते के बीच में कोई नहीं आ सकता चला डोनी तूम कहीं नहीं जाओगे यहीं घर पे रहोगे तूम समझें कह बहुशल कि यह कर रहे हो तूम टोनी पे अट उठाएगा घुँ इंड कि अजँडर लुट मेई पपेखए लाब सबडेद लूभ ैि अउच अजए हैं! अवशीत! तोनी को बार्ट रेका! तोनी को बारेका! नोनी को बारेका तो! प्रूला ताम तेरेका टोनी सप्पंगा नेले नेका है? प्रूला तेरेका प्रूला श्रूला अजिए तर्देन, क्या हुआ अजएएफसर यह लोग बोलना है कि मैने हूँ? तुम अदर नहीं जा सकते हैं तुमने दया की जान दी निये इशाना के फोन रिकॉर्ड में डॉक्टर तानिया का नाम कई बार है। आप में इसे कोई जानता है डॉक्टर तानिया को? आत्मात्या करने से पहले वो डॉक्टर तानिया से मिली थी कै? यह डॉक्टर तानिया का इंडेंटिस्ट तो नहीं। इशाना मरने से पहले कई बार एक डेंटिस्ट से मिली थी, मुझे नाम तो नहीं मालू, पर हो सकता ये वाई हो जितना मुझे लगता है, ती कोई डेंटिस्ट तो नहीं है कुछ दिनों पहले, सिएडी ओफिससर अभीजी त्यार रुखे थी यस माम, उस पूरे हफते में यहाँ जो कोई भी रुका दा, उन सब की लिस्ट जही है और उनके स्टे के दौरान इस लॉबी की CCTV फुटेज भी देखनी है एक मिल्टेक मिल्ट, पॉस कीजे यह लड़की कौन है जिससे अभीजीत सर बात करें? पुर्वी, इस व्लीष में डॉक्टर तानिया का नाम है और वो यहीं पे रुखी वेती, जब तक अभीजीत सर यहाँ पे थे शायदी यह वही लड़की, क्या नामे इस लड़कीगा? मैं डॉक्टर तानिया, अपते बार यहीं थी वो सर, तानिया से तुरंद मिल्ला सर, तानिया मुंबई के पैरड़ाइस होटल में रुखी हुए क्या मतलब मुझे टिकेट नहीं मिल सकता? लोग, मुझे अभी इसी वक्क इंडिया से पहा जाना है, do you understand? Yes. डॉक्टर तानिया? जी, आपका? इशाना. इशाना की दोस्त? सीएडी ओफिसर, पूरवी. आगना बड़ा मुश्कील है? कहां वाग रही है थानियाजी? क्या? क्या चाहते क्या है आप लोग? अभीजीत के साथ क्या किया तुमने? इशाना और अभीजीत के दिमाग के साथ मैंने ही एक्सपेरिमेंट किया है इशाना को आथ भैत्या करने के लिए और अभीजीत को एक मडर करने के लिए मैंने ही प्रोग्राम किया था कैसे? कैसे किया तुमने प्रोग्राम? अर्टिफिशली इंड्यूस्ट स्प्रेट पैसन अर्टी के जरीए मैंने दोनों के दिमाग को सेट किया और अपने सेट शेडूल के मताबिक दोनों को इस तरह ब्लान किया कि एक ट्रिगर बज़ेगा या एक कॉल आएगा और जब भी ये कॉल आएगा दोनों को वो सारे ओडर्स मानने होगे किसे भी हाल पे वो फोन नंबर जहां से उनको फोन आते है किसका नंबर है वो एक पीसियो का नंबर है इशाना ने मुझे ये नंबर दिया था अभीजीत के दिमाग में फीट करने के लिए क्या कहा तुम्हें अभीजीत के साथ ऐसा करने के लिए इशाना ने कहा तुम्हें जी. और फिर इशाना की खुदकुशी? उसका क्या? उसका क्या? वो भी कोद इशाना नहीं कहा था मरसे करने के लिए. वाट? जी. कहा तो इशाना नहीं था, बड़ अम्शूर कि इसके पिछे जरूर किसी और कहात है. जिसके पारे में मैं नहीं जानती है. क्यों? क्यों करीगिया इसाओ? इभी उसकी कोई मजबोरी है. अमें किसी भी हालत में अभीजीत को इसमें से निकालना होगा है. लिए चलो इसे. चलो. वो बाहर नहीं आ सकता है. क्यों? मैंने अभीजीत के दिमाग को प्रोग्राम किया है. सम्मोहत नहीं कि जाकर उसका सम्मोहन तोड़ दू. मैंने अभीजीत के दिमाग में खूनी को प्लांट किया है. तोनी को. यही है वो आटिफिशली इंडियोस्ट पसनालटी. जो अब कभी बाहर नहीं निकलेगा. और मैं चाहूँ भी तो भी मैं अभीजीत को इससे बाहर नहीं निकाल सकती. क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया, तो यह तो अभीजीत पागल हो चायेगा. यह उसकी जान भी जा सकती. मतलब? मतलब यह कि जब भी ट्रिगर होगा, तोनी मंदिरा को मार के रहेंगा. और वो तब तक नहीं रुकेगा जब तक वो वाकई मंदिरा को मार नहीं रहेंगा. और इसके बीच में जो भी आएगा, वो भी मलेगा. तोनी को मारेगा जो! अज है क alan मॉनें ट्रिगर क्या है क्या ट्रिगर एभीजीद के लिए इशाना की के सिक्रिगर था एक अर दिंग टॉन और अप डिजीद के केस्फ 009 हैस dunno एक खास तरह का विप जो मैंने विजीद की मुबाईल प suka दिया था हम अगर अभीजित मंदिरा को कैसे भारेगा, क्या प्रोग्राम किया है तुमने बताओ वो तब तक मंदिरा को चाकू से मारता रहेगा जब तक की बहुत सारा खून नहीं बहजाता और किसने बजे के लिए प्रोग्राम क्या ही है? दस बचे माई कुआ, इसे दो मिनिटे बखी है गिरफ्ताफ तर लोई से अभी सिंदेगे में नी सोचा था सार कि आपके उपर मुश्रिमों की तरह नज़र रखनी पड़ेगी अउनकल दामिट पूनो ठाव हलो हलो संकज खाते तुम मोबाल क्यूने उठा रहे थे स्राइब एधर इदर यजी सर के पार सुरो मेरे बाद अभी के अभी जाके अभीजीट का फोन स्विच ओफ करो क्या सिर्ड पोन स्विच ओफ करो फोन स्विच ओफ करो जैसे मैंने खाब ऐसे करो अभी इसी वाथ अभीजी सर का फोन से पंकर्च तुम सवाल क्यों कर रहो अभी के अभी जा के फोन बन करो दिखो बिल्कुल वक्त नहीं हमारे पास ने तो अभीजीद का टो नी बन सकता है अभी जाओ जटी कृ cockpit वेच्ण? पासी एन, रोने, quirkyजी थीर, औरे की पुल्खं़ दख़याос эту के? आपिजी चार! आपिजी चार! तोनी को बंदिर करके रहते हैं? डोनी को बात्तु? डोनी को! जोबियो डोनी और मंदिरागे बीच मममेंको! यही चारिटी इवेंट का विलियों. आप लोग, रुख जैये, प्लीजु. लेज्स रुख जैये, जैये, खाली में. हर साल की तरह इस साल की जो ये शाम है, वो बहुत खास है. क्योंकि ये शाम है, मंदीर ज्वेलर्स के एन्नियोच एवेंट की, जिसमें जमा की गई सारी राशी दिल्ली और मुंबई के अनाथ आश्रमों और वृद आश्रमों को जाती है क्या बात है तालिया बंती है इस बात पर डिकेशी चैरिटी के लिए हर साल की तरह इस साल भी जो हमारी मुख्या थी थी है बहुर कोई नहीं है बलकि मिसिस मंदीरा खन्ना है तो आएए दोस्तों आप सभी की जोड़दार तालियों के पीच हम स्वागत करते हैं मिसिस मंदीरा खन्ना का मिसिस मंदीरा खन्ना हम स्वाइब थाल्जा जाएब लिए्टाव थार फे ऊत्तों आप बल्सका प्रचा पार सिन करते हैं झालिए जड़दा भ्ड़दार प्रमाइब छूप्या थ्चिछ थाल्जाब बल्सकी नहीं हो आएएब ताल्वदार पन्ना झाल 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 मंजराजी, तुनी ने अपना मिशन पूरा किया, मंजराजी को मारने का, वैसे एमपर भरोसा करने के लिए बहुत-बहुत शुकुरिया, मैम. आप लोग मुझे यहां क्यों लाएं? मुझे तो स्टेज पर होना चाहिए, ना? मुझे, हमारे एक प्लाइड. प्लाइड? पूरवे. प्लाइड प्लाइड, मंध्यराजी. और आपकी इम्मत की विदाद देनी पड़ेगी. थैंक्यू. मॉम? मॉम, अप्टीको ना? यह सब क्या? आप लोग हमें ग्रीन रूम में लॉक करके क्या हासिल करना चाहते थे? अखिर खूनी तो कोई और ही निकला, ना? सेर, आपने यह सब मॉम की जान को खत्रे में डाल कर किया. अगर सेचमुष मॉम को कुछ हो जाता तो? यह तो वाकरी बहुत बड़ा रिष्ट था सेर, अब आप खत्रा तल गया है. खत्रा अभी तक तला नहीं है. यूगे इस खेल का असली मास्तर माइंग, आप तक पकला नहीं है, कानी यह विबा की है. क्या हुआ? मुझे देखने अच्छा नहीं लगा? कभी-कभी कातिल तक पहुशने के लिए, हमें मरना भी पड़ता है. इसका मतलब इनके खून की ख़बर ना तक सी? ना तक कहिए या फिर कातिल तक पहुशने की एक चाल हमारी. मेरी मौत से कातिल बड़ा खुश था, यह काम्याब हो गया. और उसी समय का हमने फाइदा उठा है. मंदिरा जी को बचाने में लगे हुए थे और दया. मास्तर माइंड की पीषे लगा था. लेकिन, असली मास्तर माइंड है कौन? है! शर्ण, शर्ण, कोई भाता, शर्ण. पुखड़ो, उस्वे! तあиях पुखड़ो, उस्वेरा थंडूद, शर्ण, शर्ण, वझा शर्ण को अर्ण, अर्ण, वहाँ ह jak अर्ण, शर्ण. लेकिन, शर्ण, शर्ण, शर्ण. शर्ण, शर्ण, वहां है को भाता. पॉपज़ों शर्ण, वहां है… जिल ऑा है, तझन, शर्ण. करने बाला कुछ बास्तां में ठाक एंपरते तो यह सोच रही हो कि हमें कैसे पता चला कि खुण तुम ने किया है? अब यह तो पता था कि यह मास्टर माइंड मंदिरा जी के अपने में से कोई है इसलिए मेरी मौत के बाद सबसे पहले हमने यह पता किया कि आप में से वो कौन है जो अभीजीद को जानता था या फिर उसे मिला था फिर मुझे याद आया है कि क्राइम ब्रांच के सेमिनार के लिए अभीजी दिली गया हुआ था उस सेमिनार में आने वाले लोगों की लिश्ट देखी मैंने तो मेरा ध्यान काईरा पे गया है क्रिमिनल साइकोलोजी की स्टूडेंट काईरा जब आमने दोक्रत तानिया से पूखताची तो पता चला कि इशाना ने उसे कहा था है इस अब करने के लिए वाक्त इशाना की मा इसारकारी अशपताल में अटमिट थी उसके तुरंध वास इशाना की मा को जविनस्टार हास्पड़ल में अडमिट किया गया है और उसका सारा खरचा मिस्काइरा ने उठाया था और सबसे बड़ा क्लू वो पी सिय जिससे अबी जी सर को फोन पे ओर्डर्रस मिलते थे दैसर ने उस पे नजर रखी और वहां पर भी तुम दिखी कि फाइन हाँ मान गई कि आप लोग वह बहुत स्मार्ट है लिकन सर इस बात से तो आप भी अग्री करूंगे न कि मैं भी बहुत समार्ट हूं हाँ, स्मार्ट तो हो तुम, क्रिमिनल साइकोलोजी की होश्यार स्टूडेंट, जो अपने साउतेली माज से अपने पूरे परिवार का खून का बदला लेना चाहती थी लोगों के दिमाग से खेलना, उन्हें अपने चक्कर में भसाना, ये इनकी खासियत है तो मुझे लगा कि क्यो ना इन्हें की तरीके से मार दिया जाएंगी, इसलिए मैं इशाना से मिली और फिर टॉक्टर तान्या से मदद ली, शी वस मैड, शी वाँटे दू एक्सपेरिमेंट, फिर मैंने इशाना को बहुत समझाया, कई बार समझाने के बाद, शी वस उसने वो एक्सपेरिमेंट अपने उपर लिया, लेकिन, लेकिन सम्हाँ आए वस नहीं कर बाएगी एक्सपेरिमेंट, फिर उसी दौरा, मैं डेली में अभी जीट से मिले, और उनसे मिलने के बाद, मुझे लगा कि इतने सच्चे और एमानदार पुलिस ओफिसर के होते कि एक्सपेरिमेंट को यह और क्यों करें? पिर मैंने और डॉक्टर इतान्या ने अभी जीट को महरा बनाया और अपना एक्सपेरिमेंट उन पर किया और रिशाना हमारे किसी काम की ने थी, इसलिए हमने उसे अपने दासे सेहटा दा दिया इसलिए क्या क्योंकि सारा इल्जाम अभी जीट पर जाए और अभी जीट की बुलिट्स और गंस हासिल करने के लिए टोनी था ना उसके दिमागें पर देव कम इतनी खदरनाक हो सकती हो कायरा, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी अपता चल गया हमाँ तुमने मेरे माबाप के साथ, मेरी फैमिली के साथ जो भी किया है तुम जीने का कोई हक नहीं है मैंने ये सब इसलिए किया क्योंकि मैं ये प्रूफ करना चाहती थी कि जुनिया में किसी के भी दिमाग के साथ खेला जा सकता है चाहे वो सी आईडी ओफिसर ही क्यों नहों? शैरा बदले की आग में तुमने एक बादूल सी आईडी ओफिसर की जान के साथ केला है और तो और चारम आप तुम लोगों की जाने भी ली एके, विशाना, और मंदिराजी के दो बॉड़ी गार्ड बहुत गलत किया तुमने गानुन तुम्हे कभी माफ मही करेंगा तुम्हे तो फार्षी होगी, फार्षी जारा, प्लीज यह सभी आदम करिये एक बुरा सपने समझ कर भूल जाएगे बुरा? यहार आवना? भूस, ना भूल सानुकिया जालो, केस तो सॉल्व हो गया? हाँ, केस तो सॉल्व हो गया लेकिन लेकिन क्या? भूस, अभीजीत के दिमाख में जो टोनी को प्लांट किया गया था वो मकसद पूरा हो गया अब उसे कोई ट्रिजस नी आएगे कोई कारा की आवास सुना ही ने देंगी कभी नहीं जाएगा क्या? तोनी अभीजीत की पर्सनेलीटी का इस्साबन गया है वस कोई नहीं जाता हो कभ कैसे कहां सामने आजाएगा पर देंगी नहीं जाता हो